दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah। दोस्तों CTET वर्ड आपने कभी सुना होगा या हो सकता है आप में से किसी ने नहीं भी सुना होगा, या तो आप इसके बारे में बहुत कुछ जानते होंगे या थोड़ा बहुत जानते होंगे। दोस्तों CTET आपको टीचर बनाने के लिए, अगर आप वर्ग एक से वर्ग आठ में टीचर बनना चाहते हैं तो उसके लिए CTET एक बहुत बड़ा अवसर प्रदान करता है। क्या करता है, कैसे करता है, क्या है CTET, इसका क्या एग्जाम प्रोसेस है, इसका पैटर्न क्या है, इसमें Age limit क्या होती है, इसकी कट ऑफ क्या होती है, इसके सर्टिफिकेट की वैलिडिटी क्या होती है, एलिजिबिलिटी क्या होती है इसके लिए, और इसके बाद क्या कर सकते हैं, ये सब कुछ हम बताने वाले हैं। हो सकता है आपके पास जानकारी हो, लेकिन फिर भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं, हो सकता है कुछ ना कुछ नई इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताऊं तो CTET होता क्या है। तो CTET आपको सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट जो है, इसको हम लोग केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा कहते हैं, ये सीबीएसई कंडक्ट करवाता है। तो इसमें क्या है कि अगर आप वर्ग एक से वर्ग आठ के बीच में टीचर बनना चाहते हैं तो दो डिफरेंट सेक्शन में CTET अपना एग्जाम कंडक्ट करता है, एक CTET पेपर वन, दूसरा CTET पेपर टू। तो अगर आप वर्ग एक से पांच तक के टीचर बनना चाहते हैं तो आप CTET पेपर वन दे सकते हैं। वर्ग छह से आठ तक के आप टीचर बनना चाहते हैं तो आप CTET पेपर टू दे सकते हैं। इसके लिए क्या जरूरी है और क्या कैसे है, सब कुछ पर बात करेंगे। तो बेसिकली दोस्तों, इससे, इसके जरिए जो है सीबीएसई ये एग्जाम कंडक्ट करता है और ये जो परीक्षा है, इस परीक्षा के जरिए उम्मीदवार को अलग-अलग जगह पे, यहाँ पर आपको जैसे नवोदय विद्यालय है या केंद्रीय विद्यालय है, गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, सैनिक स्कूल्स हैं, ऐसे बहुत जगह है जहां पर आप पदस्थापित हो सकते हैं। वो भी हम सबसे लास्ट में बात करेंगे कि पूरी डिटेल में कि कहां-कहां आप पदस्थापित हो सकते हैं। नॉर्मली CTET साल में दो बार होती है। इससे पहले CTET कोविड के टाइम पे थोड़ा सा इसका जो पैटर्न है वो गड़बड़ाया था, लेकिन वापस CTET अब साल में दो साल दो बार हो रही है। एक बार नॉर्मली आपको जुलाई अगस्त में होता है और दूसरा है वो दिसंबर में होता है। तो ये दो बार का एक पैटर्न है CTET का। और बीच में दो बार CTET ने ऑनलाइन एग्जाम ली थी, लेकिन वापस CTET अपने ऑफलाइन पैटर्न पर आ चुका है और CTET अब अमूमन ऑफलाइन ही हो रहा है। तो चलिए दोस्तों, कुछ और जानकारी इसके बारे में देखते हैं। तो जैसा मैंने कहा, CTET में दो पेपर होते हैं। अगर आप पहला पेपर देते हैं पेपर वन, तो आप एक से पांच तक टीचर बन सकते हैं, और अगर आप पेपर टू देते हैं तो आप सिक्स टू एट के लिए टीचर बन सकते हैं। अब यहां पर आते हैं कि CTET जो एग्जाम लेता है उनका एग्जाम पैटर्न कैसा होता है। CTET के ऊपर वाला पोर्शन जो है पेपर वन का है, नीचे वाला पोर्शन जो है पेपर टू का है। पेपर वन जो होता है वन टू फाइव के टीचर के लिए, उसमें आपको ढाई घंटे का एग्जाम होता है और उसके साथ साथ आपको एक सौ पचास क्वेश्चन और एक सौ पचास मार्क्स होते हैं, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। सेम पेपर टू में भी होता है, बस सब्जेक्ट में थोड़ा सा फर्क होता है। जैसे कि चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी आपको होता है, या आपको थर्टी एमसीक्यूज होते हैं, थर्टी मार्क्स का पेपर वन की हम बात कर रहे हैं। उसी प्रकार से उसमें लैंग्वेज वन होता है, जिसमें कि आप कोई भी लैंग्वेज ले सकते हैं, वो आपका तीस क्वेश्चन होता है, तीस मार्क्स का। लैंग्वेज टू होता है, उसमें भी आपको लगभग सारे लैंग्वेज ऑप्शन में रहते हैं, वो भी आपका तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स का होता है। उसके बाद मैथमेटिक्स होता है आपको वन टू फाइव के लिए, वो भी तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स होता है। और इन्वायरमेंटल साइंस होता है, वो भी तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स होता है। तो टोटल आपको 150 क्वेश्चन 150 मार्क्स होता है। और ये आपका पेपर वन का पूरा पैटर्न है और सारे क्वेश्चन जो है वो ऑब्जेक्टिव होते हैं, है ना। सेम आपका पेपर टू में भी सारे ऑब्जेक्टिव एमसीक्यूज टाइप होते हैं। इसमें चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी आपका थर्टी मार्क्स का होता है, जिसमें कि आपको थर्टी क्वेश्चंस होते हैं। लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू इसमें भी थर्टी थर्टी का होता है, जिसके कि थर्टी मार्क्स और थर्टी एमसीक्यूज हुए आपके। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंट है, अगर आप सिक्स टू एट में मैथ एंड साइंस बैकग्राउंड से हैं तो मैथ एंड साइंस का आपको सिक्सटी एमसीक्यूज और सिक्सटी क्वेश्चंस एमसीक्यूज और सिक्सटी मार्क्स के होंगे। लेकिन अगर आप एसएसटी बैकग्राउंड के हैं तो आपका सोशल स्टडीज सोशल साइंस से सिक्सटी क्वेश्चंस होंगे जो सिक्सटी मार्क्स के होंगे। तो ये आपका ऑप्शनल है, या तो आपका मैथ साइंस होगा या तो आपका एसएसटी होगा। शुरू का तीन जो है वो कंपलसरी है। तो आपका टोटल इसमें भी 150 मार्क्स का हो गया। तो ये तो CTET का अपना एग्जाम पैटर्न होता है जो CTET एग्जाम लेता है। अब यहां पर हम बात करने वाले हैं कि CTET की Age limit क्या है। नॉर्मली दोस्तों CTET ने किसी भी प्रकार की आधिकारिक सूचना नहीं दी है Age limit को लेकर। हालांकि परीक्षा में उपस्थित होने के लिए आपको कुछ शैक्षणिक योग्यता चाहिए और वो शैक्षणिक योग्यता पार करते करते लगभग आपकी 18 साल तो हो ही जाती है, तो वही लगभग माना जाता है। अपर Age limit तो कुछ दिया ही नहीं है। तो अभी हम लोग ये देखेंगे कि क्या-क्या आप कौन-कौन इसमें पात्र होते हैं, अगर आपकी कौन सी डिग्री हो गई है जो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताता हूं कि CTET में अगर आप एग्जाम दे रहे हैं तो जो आपने देखा 150 मार्क्स का, चाहे वो पेपर वन हो कि पेपर टू हो, तो आपको आपका जो कट ऑफ मार्क है यानी कि जो पासिंग मार्क्स है, क्योंकि CTET एक क्वालिफाइंग एग्जाम है, तो CTET 90 मार्क्स जनरल के लिए रखता है कट ऑफ मार्क्स, और वहीं पर अगर आप ओबीसी, एससी, एसटी कैटेगरी से आते हैं तो 82 मार्क्स में आप पास कर जाते हैं, यानी कि आपको सर्टिफिकेट मिल जाता है। तो CTET एक आपको क्वालिफाइंग सर्टिफिकेट देता है जिसको लेकर के आप आगे यूज करते हैं अलग-अलग जगह पे। अच्छा, CTET के सर्टिफिकेट की जो वैलिडिटी होती है वो पहले सात साल हुआ करती थी, अब CTET ने इसको लाइफ टाइम कर दिया है। आप एक बार अगर CTET एग्जाम दे दिए और वो कार्ड आपको वो सर्टिफिकेट मिल गया तो फिर आप लाइफ टाइम किसी भी एग्जाम में जाके या किसी भी, जो मैं अभी आपको बताऊंगा what after CTET, उसमें कहीं पे भी जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों आप चाहें तो कितनी बार भी CTET दे सकते हैं, ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि दो बार ही तीन बार ही, आप जितनी बार चाहें उतनी बार CTET अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों CTET कौन अप्लाई कर सकता है, तो CTET के लिए सबसे पहले आपको या तो भारत, भारतीय नागरिक हैं या नहीं तो आप नेपाल में से नेपाल से कोई एक विषय पढ़े हैं, भूटान से कोई एक विषय पढ़े हैं तो भी आप अप्लीकेबल हैं। एक तिब्बती जो 1 जनवरी उन्नीस सौ बासठ से पहले भारत आया था, उसका इरादा भारत में स्थायी रूप से बसने का था, वो भी दे सकते हैं। उम्मीदवार भारत में स्थायी रूप से बसने के इरादे से Pakistan, Sri Lanka, Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Ethiopia, Vietnam और बर्मा से अगर चले आए हैं तो वो भी अप्लीकेबल हैं। तो नॉर्मली भारत के ही नागरिक हो गए जो, उनके बारे में ही है कि वही अप्लीकेबल हैं। अब यहां पर नागरिक तो आप हो गए, डिग्री आपको क्या क्या चाहिए CTET के लिए, तो एक मैं बेसिक आपको बता देता हूं कि अगर आप पेपर वन अप्लाई कर रहे हैं तो पेपर वन के लिए आपको ट्वेल्थ मिनिमम आपको चाहिए, जो ट्वेल्थ की डिग्री होती है, और उसके साथ साथ आपको डीएलएड चाहिए, डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन। ये एक बेसिक कॉम्बिनेशन होता है CTET में पेपर वन में अप्लाई करने का। और अगर आप पेपर टू में अप्लाई करना चाहते हैं तो जो सिक्स टू एट वाला होता है, तो उसमें आपका जो बेसिक कॉम्बिनेशन है वो आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, साथ में बीएड होना चाहिए। तो ये एक बेसिक कॉम्बिनेशन होता है। बाकी डिटेल में भी दिया हुआ है कि और क्या-क्या उसके साथ-साथ आप लगा सकते हैं। तो जैसा कि आप देख लीजिए, सबसे पहला यहाँ पर कि अगर आप वन टू फाइव में है तो सीनियर सेकेंडरी यानी कि ट्वेल्थ आप फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपसे पास किए हैं या आप अपियरिंग में हैं, और आपका दो साल का डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन है या चार साल का bachelor of elementary education BElEd है, तो आप अप्लीकेबल हैं। या उसमें लिखा है कि ट्वेल्थ आप किए हुए फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स से और final year of second year diploma in elementary education में है तो भी आप अप्लीकेबल हैं। उसके बाद देख लीजिए कि senior secondary with at least fifty percent marks हैं आप, और यानी कि ट्वेल्थ आप फिफ्टी परसेंट मार्क्स से हैं, और आप जो two year diploma special education है उसमें आप पास हैं या अपियरिंग है, तो मोटा मोटी वही पैटर्न पे है। और उसके बाद एक चीज है जो अब यहां पर अप्लीकेबल नहीं है, जो मैं यहां पर आपको दिखा देता हूं। मेनली पहले जो प्राइमरी में भी बीच में अलाउ हो गया था कि जो अगर आप ग्रेजुएशन के साथ साथ फिफ्टी परसेंट अगर आप रखे हुए हैं, ग्रेजुएशन विद एटलीस्ट fifty percent रखे हैं और आपने बीएड किया है तो आपको अलाउ कर दिया गया था, लेकिन अब वापस से इसको हटा दिया गया है। उसके बाद अगर आपने एक नया ऐड हुआ है कि पोस्ट ग्रेजुएशन कैंडिडेट अगर आप हैं मिनिमम 55 परसेंट मार्क्स से, और अगर आपने तीन साल का इंटीग्रेटेड बीएड एमएड किया है तो भी आप पेपर वन में अप्लीकेबल हैं। तो ये डिटेल है और बाकी बेसिक मैंने बता दिया, ट्वेल्थ प्लस आपका डीएलएड है, ये एक बेसिक कॉम्बिनेशन चाहिए और बाकी जो जो एक्सेप्शन है वो भी मैंने आपको बता दिया। ठीक उसी प्रकार से अगर आप पेपर टू की बात करते हैं, इसमें आपका सीनियर सेकेंडरी और equivalent with fifty percent marks and passed for appearing in the final year of four years BElEd, तो आप अप्लीकेबल हैं। या ग्रेजुएशन है या में पास्ड है या अपियरिंग है in the final year of two year diploma, तो आप यहां पर अप्लीकेबल है। समझ गए, मतलब आप ग्रेजुएशन है एंड पास्ड है या अपियरिंग है किसमें, डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन में दो साल के कोर्सेज में, तो आप अप्लीकेबल हैं।
या आप graduation with at least 50 percent marks हैं और पास हैं या अपियरिंग है in one year bachelor in education में बीएड में जो बीएड स्पेशल एजुकेशन होता है तो भी आप अप्लीकेबल हैं। अगर आप graduation with at least 45 percent marks लाए हैं एंड पास और अपियर हैं या अपियरिंग है एक साल के बैचलर इन एजुकेशन में जो बीएड होता है है ना in according to NCTE norms जो है उनके हिसाब से तो उसमें भी आप अप्लीकेबल हैं। Any candidate having the qualifying BEd program recognized by NCTE is eligible in appearing TET और CTET. तो आपका जो है बीएड प्रोग्राम आपका जो भी जिस जिससे पहले कोई बीएड प्रोग्राम चलता था, अभी का वो जो पैटर्न है, तो जो भी बीएड प्रोग्राम है वो अप्लीकेबल इसमें होता है। और नया जो ऐड हुआ है post graduation candidate with minimum 55 percent marks अगर आपका है और अगर आप तीन साल का बीएड एमएड किए हुए हैं तो आप इसमें अप्लीकेबल हैं। तो इतना तो आपका हो गया। एक और चीज है कि अगर आपका पेपर वन या पेपर टू दोनों में ले लीजिए, पेपर वन में ट्वेल्थ और पेपर टू में ग्रेजुएशन, तो ये तो आपका पास होना जरूरी है। लेकिन अगर आपका ट्रेनिंग की बात करते हैं जो डीएलएड है या जो बीएड है, उसमें अगर आप देखिएगा तो उसमें अगर आपने एडमिशन भी ले लिया है तो आप इसमें अप्लीकेबल हो जाते हैं। ये CTET का एक लेटेस्ट रूल है, समझ गए आप। ट्वेल्थ में या ग्रेजुएशन में, पेपर वन के लिए ट्वेल्थ में और पेपर टू में ग्रेजुएशन में, तो ये तो आपको पास होना चाहिए। लेकिन अगर आपने अपने ट्रेनिंग में यानी कि वन टू फाइव के लिए डीएलएड में और सिक्स टू एट के लिए आपका बीएड में अगर आपने एडमिशन भी ले लिया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ये CTET का एक नया रूल आया है जो इसमें आप एड ऑन कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप देखिएगा तो CTET के बाद आखिर हम कर क्या सकते हैं, क्यों CTET देंगे? तो आपका ट्वेल्थ हो गया प्लस एक एक्स्ट्रा ट्रेनिंग है आपका डीएलएड या BEd based on paper one and paper two. लेकिन इसके बाद आपको नौकरी कहां मिलेगी? इसके बाद दोस्तों CTET के बाद डायरेक्टली कहीं नौकरी नहीं मिलती है। जैसा मैंने कहा कि CTET आपको एक सर्टिफिकेट देता है और उस सर्टिफिकेट के बेसिस पर आप ऐसे अलग अलग जगह पे अप्लाई कर सकते हैं। केंद्रीय विद्यालय संगठन कौन नहीं जानता है, सबसे बेहतरीन वैकेंसीज, बेहतरीन सैलरी वाली वैकेंसीज। तो केवीएस जो अपना फॉर्म निकालता है उसमें आपको CTET क्वालिफाई करना मैंडेटरी है। तो इसके बेसिस पर आप CTET केवीएस में अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें कि आपका CTET पास होना जरूरी है। वन टू फाइव के लिए पेपर वन और सिक्स टू एट के लिए पेपर टू। साथ में लगभग वही कॉम्बिनेशन, वही डिग्री मांगता है केवीएस भी जो CTET ने मांगा है, तो वहां पर आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा जो नवोदय विद्यालय संगठन की वैकेंसीज निकलती है सिक्स टू एट के लिए, उसमें आप यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। ईएमआरएस की टीजीटी की वैकेंसीज निकलती है, उसमें आप CTET के बेसिस पे अप्लाई कर सकते हैं। आर्मी पब्लिक स्कूल की वैकेंसीज में आप अप्लाई कर सकते हैं। सैनिक स्कूल की वैकेंसीज में आप अप्लाई कर सकते हैं, इसको आप एड ऑन कर लीजिए। जो सैनिक स्कूल है उसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं।
उसके साथ साथ और डी ट्रिपल एस भी है, दिल्ली सबऑर्डिनेट बोर्ड की परीक्षा है, इसमें भी बेहतरीन सैलरी, बेहतरीन वैकेंसीज रहती है, उसमें भी आप पीआरटी और टीजीटी लेवल के लिए रेस्पेक्टिवली अप्लाई कर सकते हैं। बिहार टीआरई जो पिछले आ, कुछ महीनों पहले से शुरू हुआ है, जो बीपीएससी के द्वारा कंडक्ट होती है, उसमें भी आप CTET क्वालिफाइड हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आप भारत के जहां के भी जिस भी स्टेट के नागरिक हो। यूपी में जो सुपर tet होता है यूपी की स्टेट वैकेंसीज के लिए, उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। और जितने भी स्टेट के अलग अलग स्टेट के भर्ती हैं, बहुत ऐसे स्टेट है जो CTET को अलाउ करता है अपने भर्ती के लिए, वहां पर जाके आप अप्लाई कर सकते हैं CTET के बेसिस पर। बहुत सारे ऐसे कंट्रैक्चुअल टीचर निकलते हैं केवी में, एनवी में और भी बहुत जगह पे, वहां पे CTET के बेसिस पर आप अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे फेमस प्राइवेट स्कूल्स हैं जिसमें आप अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, ऐसे प्राइवेट स्कूल्स भी CTET के बेसिस पर आपको एज अ टीचर नौकरी देता है, अच्छी सैलरी देता है। तो कमोबेश आपको कहीं पर भी अगर आप टीचर बनना है तो आपको CTET क्वालिफाई करना है और ये एक बेहतरीन मौका देता है आपको आगे अपने सभी चीजों में अप्लाई करने का। तो दोस्तों ये थी CTET के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन जो हम लोगों ने देखी, और CTET कैसे होता है, क्या होता है, कौन अप्लाई कर सकता है, हर चीजें छोटी बड़ी हमने देखने की कोशिश की। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। See you in the next video. अगर आप CTET की तैयारी करते हैं और करना चाहते हैं तो आप Teaching Wallah यूट्यूब चैनल पर हमेशा तैयारी कर सकते हैं, और पीडब्ल्यू के ऐप पर टीचिंग कैटेगरी के अंतर्गत आपको बैचेस दिखेंगे, वहां पर भी आप तैयारी कर सकते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग CTET क्वालिफाई करें और बहुत अच्छे से अपने कैरियर को आगे ग्रो करें। कोई भी डाउट के लिए आप कमेंट में जरूर लिखिए, और अगर आप CTET के बाद इनमें से किसी भी एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि इसके बारे में आपको कोई इंफॉर्मेशन मिले तो आप मुझे जरूर कमेंट में बताइए, या और भी कोई इंफॉर्मेशन आप चाहते हैं तो कमेंट में बताइए, मैं कोशिश करूंगा आपको उन सभी पर आपको अपडेट देने की। Thank you very much, bye bye, जय हिंद।